अगले प्रश्न में पाँच है, एक कोष्टक दिया गया है, यहाँ ऋण और धन ही है। पहले कोष्टक हल करेंगे, उसके बाद घटाएँगे और जोड़ेंगे। तो इसका हमें मान निकालना है। तो मान निकालने के लिए सबसे पहले हम कोष्टकों को सॉल्व करेंगे। पाँच ऐसे ही रखेंगे। ऋण कोष्टक हल करने के लिए मिश्र भिन्न में शुद्ध भिन्न लेंगे दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच बटे दो ये आ गया है, माइनस तीन बटे चार प्लस इसको भी दो तिया छः और एक सात बटे दो माइनस चार एकम चार और एक पाँच बटे चार। ये हमारे शुद्ध भिन्न में आ गई हैं। अब इनको हम हर बराबर करना है, इसमें दो का गुणा कर दें हर में तो ये चार हो जाएगा, दो दूनी चार, चार बराबर हो जाएगा दो, अंश में भी दो का गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा दस बटे चार ऋण तीन बटे चार, एक कोष्टक धन, इसमें भी दो का गुणा कर दें नीचे और ऊपर तो ये हो जाएगा चौदह बटे चार ऋण पाँच बटे चार। अब देखें पाँच ऋण दस में से तीन घट जाएँगे, हर हमारा बराबर आ गया है, दस में से तीन गए सात बच गए। धन यहाँ से पाँच में से, यहाँ से चौदह में से पाँच घट जाएँगे, यहाँ नौ बचेंगे, बटे में चार आ गए। अब पाँच ऋण सात बटे चार धन नौ बटे चार, इसका इसका हर बराबर है तो हर वही रहेगा। नौ प्लस के हैं, सात माइनस के, नौ में से सात घट जाएँगे, ये बचेंगे प्लस के दो। अब दो एकम दो, दो दूनी चार, पाँच धन एक बटे दो, ये उत्तर आ गया है। देखें उत्तर यहाँ पर सही बटे में है तो पाँच धन एक बटे दो को लिख सकते हैं पाँच सही एक बटे दो, यानी पाँच और आधा, और ये भी पाँच से एक बटे दो, पाँच और आधा है, साढ़े पाँच है, तो पाँच से एक बटे दो दूसरे विकल्प में है, दूसरा विकल्प इसका सही है। ये निम्न में कौन सी संख्याएँ बढ़ते क्रम में लगी हैं, तो बढ़ते क्रम में कौन सी संख्याएँ लगी ये देखना है हमें। तो पहले संख्याएँ देख लेते हैं। तो इसमें जो जीरो दशमलव दो पाँच है इसको हम एक बटे चार लिख सकते हैं, यानी ये चौथा हिस्सा है। अब इसमें देख रहे हैं हमारा हर तो अलग अलग है लेकिन अंश समान है। जब अंश समान हो तो हर में जो संख्या सबसे छोटी होगी वही बड़ी होगी भिन्न, तो ये भिन्न सबसे बड़ी है एक बटे दो। इसके बाद ये है एक बटे तीन और उसके सबसे छोटी होगी एक बटे चार, और एक बटे चार है वो जीरो दशमलव दो पाँच है, तो एक बटे तीन एक बटे दो ये बढ़ते हुए क्रम में है। तो इसमें देखें एक बटे दो, एक बटे तीन और ज़ीरो दशमलव दो पाँच। तो ये बढ़ते क्रम में लिखिए, चौथा विकल्प इसका सही है। एक दशमलव दो पाँच को भिन्न के रूप में बदलने का परिणाम मिलता है तो ये हमें भिन्न के रूप में बदलेंगे एक दशमलव दो पाँच। इसको बदलने के लिए हम ये एक है, इसको हम लिखेंगे एक सही। दो ज़ीरो दशमलव दो पाँच है तो दो के बाद दशमलव है एक दो तो पच्चीस ऊपर रहेंगे और इसमें बटे में सौ का भाग दे देंगे। तो ये एक एक ही रहेगा, इसको हम काट सकते हैं पच्चीस कम पच्चीस पच्चीस चौक सौ, यानी एक बट्टे चार, एक सही एक बटे चार इसका परिणाम आएगा। एक दशमलव दो पाँच को भिन्न के रूप में बदलने पर तो चौथा विकल्प इसका सही है। अगला प्रश्न भी 2003 में आया है, ये भिन्न दिए गए इनका योग कितना होगा? तो इसे योग करना है इन भिन्नों को, तो योग कैसे करते हैं? चार बट्टे तीन धन पाँच बट्टे नौ तथा छः बट्टे अठारह धन छः बट्टे अठारह है। इसको हम लोएस्ट फॉर्म में ला सकते हैं, यानी छः एक कम छः, छः तिया अठारह। तो ये हो गए हमारे चार बटे तीन प्लस पाँच बटे नौ, तो इसको एक बटे तीन है ये, तो इसको इसको जोड़ सकते हैं हम, ये हर बराबर है इसके और इसके, तो चार और एक पाँच, पाँच बटे तीन धन पाँच बटे नौ। अब इसको जोड़ने के लिए हर बराबर करना पड़ेंगे, तीन का अंश और हर में गुणा कर दें तो ये हो जाएगा पंद्रह बटे नौ और ये हो जाएगा पाँच बटे नौ। पंद्रह और पाँच जुड़ जाएंगे क्योंकि हर इन दोनों का बराबर है, तो ये आ जाएगा बीस बटे नौ। तो ये हमारा प्योर भिन्न में है, तो प्योर भिन्न में ही इसका उत्तर दिया गया है बीस बटे नौ चौथे विकल्प में, तो चौथा विकल्प इसका भी सही है। ये कुछ भिन्न संख्याएं दी हैं, इनमें सबसे बड़ी कौन सी है, इनमें बड़ी सबसे देखना है। तो भिन्न संख्याओं की तुलना करने के लिए, छोटा बड़ा देखने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है या तो अंश सब बराबर हों या हर सब बराबर हों। तो इसमें न तो अंश बराबर है न हर बराबर है। तो पहले हम इसमें जो आसानी हो अंश बराबर करना चाहें या हर बराबर करना चाहें, तो अगर हर बराबर करना चाहते हैं तो इसका एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम वह संख्या है जो इन सबसे विभाजित हो जाए, तो इसका एलसीएम ले लें। तो ऐसी संख्या ज्ञात कर लें जो जिसमें चार का, दो का, तीन का और चार का भाग चला जाए, तो ये बारह है। तो बारह कैसे आएगा, यहाँ पर तीन का इसमें मल्टीप्लाई करें तो यहाँ बारह आ जाएगा, यहाँ छः का कर दें मल्टीप्लाई। अंश और हर में सब में जो है सेम संख्या का मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे क्या होगा, हमारा हर बराबर हो जाएगा। तीन एकम तीन तीन, तीन चौक बारह, तीन बटे बारह ये हो गया। छः कम छः बटे बारह ये हो गया। चार दूनी आठ बटे बारह, तीन त्रिका नौ बटे बारह। अब हर बराबर है सबके, तो हमें सबसे बड़ी भिन्न निकालना है, तो सबसे बड़ा अंश जिसका होगा वही पूरी जो भिन्न होगी वही सबसे बड़ी होगी। अंश जिसका बड़ा है नौ बटे बारह का, तो नौ बटे बारह ही सबसे बड़ी भिन्न होगी। और नौ बटे बारह कहाँ से आई है, तीन का अंश और हमें गुणा करने पर प्राप्त हुई थी, तो ये संख्या थी हमारी तीन बटे चार, तो ये ही सबसे बड़ी भिन्न होगी। तीन बटे चार सबसे बड़ी भिन्न है दूसरे विकल्प में, तो दूसरा विकल्प ही इसका सही है। ये प्रश्न सोलहवां है, इसके ये भी 2000 में आया हुआ है। तो दो संख्याओं का गुणा दिया है, एक संख्या दी है तो दूसरी संख्या निकालना हो, दो संख्याओं का गुणा हो और एक संख्या दिया हो तो दूसरी संख्या होती है गुणा, उस गुणनफल में उस संख्या का भाग दे देते हैं जो संख्या में दी हुई होती है। तो ये हमारा गुणनफल दिया है, ये एक संख्या दी है, गुणनफल है तेईस बटे पचास, एक संख्या है छियालीस बटे पचास, तो दूसरी संख्या हमें निकालना है। तो दूसरी संख्या बराबर जो गुणनफल है तेईस बटे पचास, उसमें भाग दे देंगे पहली संख्या का छियालीस बटे पचास का। अब इसमें जब भाग देते हैं तो क्या करते हैं, पहली संख्या वैसी ही रहती है। अब जो भाग है उसमें हम बाकी जगह गुणा कर लेंगे और इसको जो संख्या जिसका हम भाग दे रहे हैं उसको हम उल्टा कर लेंगे, पचास बटे छियालीस ही हो जाएगी। नीचे संख्या ऊपर संख्या सेम हो तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पाँच एक कम पाँच, तेईस दूनी छियालीस, तो ये संख्या आ गई एक बटे दो। तो दूसरी संख्या क्या होगी, एक बटे दो होगी। एक बटे दो तीसरे विकल्प में है, तीसरा विकल्प इसका सही है। तो दोस्तों हम आपके सामने लेकर हाजिर हैं, ये हैं भिन्न और भिन्नों पर आधारित मूल मूलभूत संक्रियाएं और उन पर ऐसे प्रश्न हैं ये जो पिछले सालों में आए हुए हैं। तो ये सत्रहवां प्रश्न है, ये 2000, तो ये सत्रहवां जो प्रश्न है वो 1999 में आया हुआ है। तो इसमें देखते हैं, तीन बटे पाँच किलोग्राम सोने का मूल्य दो सौ चालीस रुपये है, तो एक बटे दो किलोग्राम सोने का मूल्य क्या होगा? तो तीन बटे पाँच किलो।
सोना का मूल्य है दो सौ चालीस रुपये, तो एक किलो सोने का मूल्य कितना होगा? तो ये हो जाएगा 240 में हम तीन बटे पाँच का हम भाग दे देंगे, यानी ज़्यादा का मालूम हो एक का निकालना हो तो उस संख्या का जिसका मालूम है उस मिकदार यानी उस क्वांटिटी का हम भाग दे देते हैं। तो भाग देने के लिए क्या करेंगे, 240 गुणा पाँच बटे तीन। अब ये मूल्य आ गया है एक किलो का। अब आधा किलो का निकालना एक बटे दो किलो का, तो एक बटे दो किलो का मूल्य कितना होगा? तो ये है हमारा 240 गुणा पाँच बटे तीन गुणा एक बटे दो। एक का मालूम है, एक से अधिक का निकालना है तो ये हम उसका गुणा कर देंगे, जो भी जिसका भी निकालना हो। तो इससे हम तीन का भाग दे दें, तीन अट्ठे चौबीस, ये हो जाएगा अस्सी गुणा पाँच बटे दो गुणा एक पाँच। दो से इसको डिवाइड कर देंगे, दो चौक आठ, चालीस हो गया। तो चालीस गुणा पाँच एकम पाँच, पाँच का फिर गुणा कर देंगे पाँच चौक बीस, तो ये हो जाएगा दो सौ रुपये। तो दो सौ है हमारा पहले विकल्प में, तो पहला विकल्प इसका सही है। अगला प्रश्न है वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया हुआ है। ये भिन्न संख्या दी है, सबसे छोटी भिन्न कौन सी? इससे पहले एक प्रश्न था, उसमें सबसे बड़ी भिन्न पूछी थी, यहाँ पर सबसे छोटी भिन्न पूछी है। तो ये भिन्न हमारी संख्याएँ हैं, भिन्न संख्याएं उनमें देखना है सबसे छोटी कौन सी है। तो इसमें भी सबसे पहले देखते हैं कि या तो इनके अंश बराबर हो या हर बराबर हो, तब हम इसकी कंपैरिजन यानी तुलना कर सकते हैं कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है। तो क्या आसान है हमारा, इनका तीस पाँच इकतीस दस तीस तीस जो है हो जाएगा। तो तीस का गुणा करते हैं इसमें और छः दस तीस तीस दस का इसमें गुणा कर देंगे और छः का इसमें गुणा कर देंगे और तीन का इसमें गुणा करेंगे। तो तीस एक कम तीस, तीस दूनी साठ, ये हो गया। दस या तीस, दस चौक चालीस, छः पंजे तीस, छः छिंग छत्तीस, दस तिया तीस, ग्यारह तिया तैतीस। तो इसमें जो है हमारे अंश बराबर हो गए हैं ये सब। जब अंश बराबर हो तो हर जो बड़ा होगा वही सबसे छोटी संख्या होगी। तो इसमें सबसे छोटी भिन्न पूछी है, तो इसमें सबसे बड़ा हर जो है वो साठ है, तो यही सबसे छोटी भिन्न होगी। और ये भिन्न आई है वो एक बटे दो से आई है, तो सबसे छोटी भिन्न जो है वो एक बटे दो होगी। एक बटे दो पहले विकल्प में है, तो पहला विकल्प ही इसका सही है। ये सवाल दिया गया है, ये उन्नीस सौ अठानवे में आ चुका है। इन भिन्न संख्याओं को आरोही क्रम में लिखना है। आरोही क्रम ने पहले बताया था, हमने आरोही क्रम तभी कर सकते हैं या इनकी तुलना कर सकते हैं जब इनका अंश बराबर हो या हर बराबर हो। तो इसमें सो भिन्न संख्या दी गई है वो इसका अंश बराबर है, सत्रह दी गया है, इसका अंश सबका बराबर है। तो यहाँ जो सबसे छोटी होगी वो सबसे बड़ी होगी। तो आरोही क्रम में निकलना है तो जो हर सबसे बड़ा होगा वो सबसे छोटी होगी। तो सत्रह बटे उनतीस सबसे छोटी होगी। सत्रह बटे उनतीस कहाँ है इसमें, ये है, और उससे छोटी है पच्चीस, सत्रह बटे पच्चीस, ये इससे छोटी तेईस, सत्रह बटे तेईस और सबसे बड़ी सत्रह बटे इक्कीस। तो दूसरा विकल्प इसका सही है। इस प्रश्न में अंश बराबर था और यहाँ दिया है हर बराबर है, तेरह सबका है। तो आरोही क्रम में लिखना है। आरोही क्रम सबसे छोटी, उससे बड़ी, उससे बड़ी, उससे बड़ी, सबसे छोटी इसमें अंश दे देंगे, सबसे छोटा है तो वो सबसे छोटी होगी। तो पाँच सबसे छोटा है, पाँच, फिर सात, फिर आठ, फिर ग्यारह। तो अंश देख लेंगे, पाँच, सात, आठ, ग्यारह, ये पहले विकल्प में है, यही हमारे आरोही क्रम में लिखी हुई है, तो पहला विकल्प इसका सही है। तो अब इससे आगे हम अगले वीडियो में लेकर हाजिर होंगे। तो हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी गुलसितां हमारा।